नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए 14 और 15 जून का समय कैसा रहेगा, आपका व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में तथा इस दौरान बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही आपको बताएंगे आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, किस क्षेत्र में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आप अपने समाज में अपनी एक अलग छवि, अलग पहचान किस प्रकार से बना सकते हैं और किस प्रकार से अपनी आर्थिक स्थितियों को सुधार कर सकते हैं, आपको कौन सी सावधानियां बरतने की आवश्यकता रहेंगी, आपको बताएंगे सारी जानकारी। इसके साथ ही माता पिता से आपके चल रहे मतभेद दूर कैसे हो सकते हैं, पारिवारिक क्लेश कब तक दूर होंगे, पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से कब तक छुटकारा मिल सकता है, आपको बताएंगे इन सभी के बारे में सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। व्यावसायिक संदर्भ में आप कुछ नई योजनाओं को बना सकते हैं और आपकी कामयाबी में वृद्धि होने वाली है। आप जिस भी क्षेत्र में प्रयास कर रहे हैं, जिस भी क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, आपके प्रयास आपको फल देंगे और आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आप एक नए साझेदारी या नए एसोसिएशन में प्रवेश कर सकते हैं। आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा। आप कुछ महत्वपूर्ण कनेक्शन भी स्थापित कर सकते हैं। आपके उपन्यास, विचारों और कार्यशैली की सराहना की जा सकती हैं। वित्तीय स्थितियों में आपको सुधार होगा, लेकिन सावधानी से सोचने के बाद ही आप नई संपत्ति में निवेश करने का प्रयास करें। आप आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर आकर्षित हो सकते हैं और अगर आप शादीशुदा हैं और अगर आपको संतान सुख से किसी प्रकार का कोई कष्ट है, अगर आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो ऐसे में आपको प्रयास इस संदर्भ में करना चाहिए। आपको ज़रूर सफलता हासिल होंगी। बच्चे भी आपके अच्छे अनुभव कर सकते हैं। आपको कई वित्तीय फायदे हो सकते हैं। आपने कभी-कभी ऐसा भी देखा होगा कि आप बहुत सारे कार्य करते हैं और आपने कई ज़्यादा मेहनत भी किए होंगे, परंतु आपको कई कामों में मेहनत के अनुसार सफलता न मिलता होगा या आपके बनते बनते कार्य भी बिगड़ जाते हैं। तो ऐसे में मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि इन सभी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। आप असीम दौलत के मालिक बन सकते हैं। आय के नए स्रोत बनेंगे। व्यावसायिक संदर्भ में आपका वक्त काफ़ी अच्छा रहेगा। परिणाम आपके पक्ष में होंगे। आपके निजी जिंदगी में भी सब कुछ बढ़िया रहेगा। परिवार और जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, लेकिन भाई बहनों के साथ आपका वाद विवाद हो सकता है।
आपका ये जो समय है ये काफ़ी प्रेम संबंधों के लिए अनुकूल रहेंगे। अगर आप किसी प्रतियोगिता या परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और अपने आप को बेहतर साबित करने के प्रयास में लगे हुए हैं तो आपको सफलता हासिल होंगे। प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने वालों के लिए यह समय मिश्रित परिणामदायक हो सकता है। व्यावसायिक कार्यों में आपको अनावश्यक तनाव भी झेलना पड़ सकता है, जिसके कारण आपका मन थोड़ा सा विचलित भी हो सकता है। किसी भी प्रकार के व्यापारिक निर्णय जिसमें कि आर्थिक जोखिम शामिल हो, उसके लिए समय अनुपयुक्त रहेगा। प्यार करने वालों के लिए यह समय काफ़ी सहयोगी रहेंगे। पारिवारिक जीवन में भी आपका समय अनुकूल रहेगा, किंतु कोई भी निर्णय आवेश में न लें। कर्ज देना इस समय आपकी परेशानियों को उत्पन्न कर सकता है, अतः कर्ज लेन देन से आपको सावधान रहने होंगे। आप किसी प्रकार के कोई नए कार्यों की शुरुआत करना चाहते हैं तो उनके लिए भी आपका समय काफ़ी शुभ रहेगा। आपको अपने क्रोध पर विशेष रूप से ध्यान रखने की जरूरत रहेंगी। हालांकि आर्थिक तनाव आपको परेशान कर सकता है, बल्कि उनका समाधान भी आपको ढूंढना होंगे। आप सुदूर यात्राओं पर जा सकते हैं, जिसमें खट्टे मीठे दोनों तरह के अनुभव भी प्राप्त होंगे। संतान की ओर से आपको थोड़ी बहुत अच्छे खुशखबरी मिल सकती हैं। आर्थिक मामलों में आपका समय काफ़ी अच्छा बना रहेगा। आप सावधानी से हर एक कार्य को कर सकते हैं और किसी के बहकावे में आकर कुछ बड़े और असंगत फैसले आप न लें। मित्रों, आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट में भी अप्रत्याशित लाभ प्राप्त कर सकते हैं जो आपके दिल के करीब हैं। आपकी वित्तीय स्थितियों में सुधार होगा और आपने जो ऋण पर पैसे दिए हैं वो जल्द ही आप वसूल कर सकोगे। उच्च अध्ययन के लिए प्रयासरत छात्रों को वांछित परिणाम मिलेंगे, बशर्ते आप अपने प्रयासों में कड़ी मेहनत के साथ अपने प्रयासों को जारी रखें। व्यावसायिक कुछ सकारात्मक निर्णय ले पाने में काफ़ी सक्षम रहेंगे। यदि आपके पास विदेशी संपर्क हैं तो ऐसे मजबूत संकेत हैं कि यात्राएं सफल होंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका शुभ रहेगा। आप अपने जीवन साथी के साथ आनंद में समय का व्यतीत कर सकते हैं। आपका यह समय काफ़ी उपलब्धियों वाला रहेगा। मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को अनेक प्रकार के शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। आप कई प्रकार के शुभ और अच्छे कार्यों को करने के लिए इन दिनों का उपयोग कर सकते हैं, जिनमें कि आपको बेहतर सफलता भी अवश्य ही प्राप्त होंगे। आपका वर्चस्व बना रहेगा। आपको समाज में इज्जत की प्राप्ति होंगी। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।